आईमाक्स 3D में रिलीज होने वाली पहली भारतिये फिल्म पदमावत ने भारत के बारह आईमाक्स थीएट्रों से शुरुआती दिनों में ही धमाल मचा दिया पहले सब्ता के अंतक 3D आईमाक्स के बॉक्स ओफिस पर फिल्म ने 4,61,000 डॉलर यानी 29 करोड रुपए से अधिकी कमाई कर ली है आईमाक्स कॉर्पोरेशन और वाइकॉम 18 अठारह मोशन पिक्चर्ज ने बयान जारी कर फिल्म की कमाई की घोशना की है आईमाक्स एंटर्टीनमेंट के CEO ग्रेग फोस्टर ने कहा है कि भारत में आईमाक्स बॉक्स ओफिस पर फिल्म का रिकॉर्ड तोड प्रदर्शन काबिले तारीफ है यह स्थानिय दर्शकों के बीच भारत की सबसे बड़ी फिल्मों को अल्टरा इमर सिर्फ प्रारूप में दिखाय जाने की बढ़ती मांग को भी दर्शाता है उन्होंने कहा कि वह भारत में और वैश्विक नेटवर्क पर फिल्म की लगातार सफलता के लिए काफी उचसाहित है वह आगे भी इस तरह के फिल्मों का प्रदर्शन चाहते हैं आपको बता दें कि सूफी कवी मलिक मुहम्मद जायसी के महकावे पदमावत पर आधारित फिल्म में दीपिका पदकोन, शाहिद कपूर और रनवीर सिंग मुख्य किरदारों में नजरा आए हैं फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर अब दक 146 करोड रुपे की कमाई कर ली है